Hello friends, welcome. I'm Kamalveer and today we will discuss about the Wife of Bath's Prologue slash story. Geoffrey Chaucer के द्वारा ये स्टोरी लिखी गई है। पेपर है British literature one, unit number three. Unit number three में दो टॉपिक है, एक तो geoffrey chaucer और दूसरा जॉन मिल्टन पैराडाइज लॉस्ट। इन दोनों में से हम geoffrey chaucer करेंगे। geoffrey chaucer से जुड़ी दो चीजें हैं। पहली बात तो ये wife of bath's prologue एक, और दूसरा है ये story wife of Bath story. दोनों चीजें हम करेंगे, प्रोलॉग भी करेंगे, स्टोरी भी करेंगे। स्टार्ट करेंगे अभी। स्टार्टिंग में आपको बता दूं कि आप लोगों ने इससे पहले जो मैंने सारी वीडियोस अपलोड की है English literature के ऊपर, उसे बहुत सारा प्यार दिया है, बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स आप लोग लिखते हो, मुझे बहुत अच्छा लगता है। इस वीडियो के ऊपर भी आप अपना फीडबैक जरूर शेयर कीजिएगा, लाइक भी करना और अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर भी करना। स्टार्ट करते हैं wife of bath's prologue and tale. तो पहली चीज, geoffrey chaucer कौन है? Geoffrey Chaucer is considered to be father of English literature. English literature के फादर भी इन्हें माना जाता है। ओके, ये जो बुक लिखी गई है geoffrey chaucer के द्वारा, इसका नाम है the Canterbury tales. Book का नाम क्या है? Canterbury tales. Canterbury tales, tale का मतलब कहानी आप जानती हैं। और कैंटरबरी टेल्स इस बुक में टोटल 24 स्टोरीज हैं। Okay, total number of stories कितनी है? 24। बुक का नाम the Canterbury tales, इसके अंदर कितनी स्टोरीज? 24। इस बुक को लिखा गया था 1387 से 1400 के बीच में, 13 साल तक वो इस बुक के ऊपर काम करते रहे। अभी बैकग्राउंड समझ लीजिए थोड़ा सा। ये जो the Canterbury tales पूरी बुक है, ये किस चीज के बारे में आपको समझा देता हूँ। तो 29 पिलग्रिम्स है। पिलग्रिम यानी कि तीर्थ यात्री, जैसे हमारे यहाँ पे लोग जाते हैं ना, आ, कावड़ लेने के लिए जाते हैं अलग-अलग चार धाम के ऊपर, या लोग हज करने के लिए मक्का इस तरीके से जाते हैं। तो उस तरीके से ये 29 पिलग्रिम्स थे, तीर्थ यात्री थे, जो जा रहे थे Saint Thomas Becket's shrine in Canterbury. तो कैंटरबरी में ना सेंट थॉमस बेकेट्स श्राइन है, उनकी आप कह लो जिस तरीके से मंदिर मस्जिद कुछ भी कह लो कि उस तरीके से है, वहां ये सारे लोग मत्था टेकने के लिए जा रहे हैं। 29 ये पीपल हैं, ठीक है, 29 पीपल हैं। ये चीज ध्यान में रखना कि उन्नीस, अ, 29 पीपल हैं जो कि सेंट थॉमस बेकेट की श्राइन के ऊपर जा रहे हैं, तीर्थ यात्री है ये। ये बुक का मैं आपको कॉन्टेक्स्ट बता रहा हूँ, बैकड्रॉप बता रहा हूँ कि बुक में होता क्या है। ये geoffrey chaucer है, आप देख लो सामने इनकी पिक्चर यहाँ पे बनी हुई है।
सो टोटल कितने पिलग्रिम्स हैं? 29 और एक उनके साथ नरेटर या फिर होस्ट भी है। जैसे होता है ना कि एक इंसान सबको फिर लेके जाता है कि आज आओ तो मैं यात्रा करवाने लेके जाऊं, वैसे तो 29 तीर्थयात्री, एक उनके साथ और इंसान जो उन्हें लेके जा रहा है। तो टोटल कितने इंसान हो गए? 30। तो 30 इंसान है अभी ये जो कहीं पे जा रहे हैं, श्राइन के ऊपर जा रहे हैं। सो, यहाँ पे एक बात होती है कि each person will tell two stories. ये कह रहे हैं, पहले आपको पता है कि आज तो गाड़ियां हैं, प्लेन है, बहुत सारी ट्रेन चीजें, पहले तो पैदल जाया करते थे। तो 600 साल पहले की बात है, पैदल लोग जा रहे हैं, कहीं पे तीर्थ यात्री हैं, ये तीर्थ के लिए जा रहे हैं। तो ये कहते हैं कि जाने आने में देखो बहुत सारे दिन लगने वाले हैं, तो हम ऐसे करते हैं ना कि तीस हम टोटल इंसान है, हर एक इंसान जाते जाते दो स्टोरी सुनाएगा और आते आते दो स्टोरी सुनाएगा। हर एक इंसान को चार स्टोरी सुनानी है, दो जाते जाते दो वापस आते टाइम, ठीक है, चार स्टोरीज। इससे क्या होगा, बोरियत नहीं होगी, हमारा टाइम कट जाएगा। चार स्टोरीज, तो तीस इंसान है, चार स्टोरी हर एक इंसान सुनाएगा, तो टोटल कितनी स्टोरी हो जाएगी? 120, 120 स्टोरीज हो जाएंगी। सो, इस तरीके से 120 स्टोरीज होनी चाहिए, there should be 120 stories. लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। क्या हुआ, आ, ये जो चौसर है, geoffrey chaucer है, इनकी डेथ हो जाती है 1400 में। अभी इन्होंने आप कह लो कि 24 कहानियां ही लिखी थी, 24 स्टोरीज ही लिखी थी। तो ये जो पूरी बुक है इनकम्प्लीट है। इस बुक में 120 स्टोरीज होने वाली थी, लेकिन सिर्फ 24 ही है, 24 ही है। क्यों? क्योंकि आपको पता है geoffrey chaucer की डेथ हो गई, तो बुक इनकम्प्लीट है। अभी ये जो प्रोलॉग है वाइफ ऑफ बाथ, इसके बारे में हमें पढ़ना है। तो ना हर एक इंसान के बारे में मैंने आपको बताया कि 30 लोग हैं, हर एक इंसान दो दो स्टोरी सुनाएगा, लेकिन दो दो सुना नहीं पाता है, पहले आप कह लो इनकी डेथ हो जाती है। तो जो वाइफ ऑफ बाथ है, ये भी दो स्टोरी सुनाएगी, ये भी तो बीच में एक इंसान है ना। तो हर एक इंसान के साथ ना दो चीजें थी। पहला तो मतलब इनकी बुक में जो भी इंसान है जो जा रहा था पिलग्रिम है, पहले उसका प्रोलॉग आता है, फिर उसकी स्टोरीज आती है। तो प्रोलॉग में क्या होता है, उसको करेक्टर बिल्डिंग होती है कि वो करेक्टर कैसा है, ठीक है, वो कहाँ से आया है, किस स्टेट से आया है, क्या करता है, ये सारी चीजें। तो प्रोलॉग में क्या होता है, कैरेक्टर, और उसके बाद उसकी स्टोरीज होती है। बुक में इस तरीके से है। तो wife of bath prologue में क्या होगा, is about the wife of bath life character, उनकी लाइफ के बारे में है प्रोलॉग में, फिर उसकी स्टोरी। तो दोनों चीजें हम डिस्कस करेंगे ही। तो मैंने आपको बताया ना ये चीज। तो ये जो होस्ट है, होस्ट का नाम है हैरी बेले, हैरी बेले होस्ट का नाम है। इन्होंने कहा था कि बोरिंग ना हो, बोरिंग ना हो जाए हमारा सफर, तो हर एक इंसान दो दो स्टोरी सुनाएगा, है ना, जाते हुए दो आते हुए। और इन्होंने साथ में ये भी जोड़ा था कि पर्सन विद बेस्ट स्टोरी, कि जो इंसान बेस्ट स्टोरी सुनाएगा, get a great supper at the end of the trip. ठीक है, सपर का मतलब होता है जैसे भोज होता है, खाना होता है ना। तो ये कह रहे हैं कि जो भी इंसान सबसे अच्छी स्टोरी सुनाएगा ना, बाद में जब हम वापस आ जाएंगे उसको हम सबसे अच्छा खाना खिलाएंगे यहाँ पे, इस तरीके से।
ये जो देखो वाइफ ऑफ बाथ है, ये मतलब geoffrey chaucer का आप कह लो कि फेवरेट कैरेक्टर है और इसी का जो प्रोलोग है वो सबसे लंबा है। आप देखोगे कि जो इसकी कहानी है ना, वाइफ ऑफ बाथ की कहानी है, ये कहानी छोटी है, इसका प्रोलोग इस कहानी के डबल साइज में है। यानी कि प्रोलोग यानी कि सिर्फ करेक्टर बिल्डिंग में उन्होंने करेक्टर के बारे में बहुत सारी चीजें लिख दी, स्टोरी इनकी बहुत ज्यादा छोटी है। आप मान के चलो कि ये उनका फेवरेट कैरेक्टर था। हम प्रोलोग पे आते हैं। ओके, सो ये जो वाइफ ऑफ बाथ है ये क्या है? डेफ इन वन ईयर, यानी कि एक कान से बहरी है। गैप टूथ, यानी कि इनके दांतों में ना गैप है, दांतों में गैप है। वो क्यों है आगे जाके आपको समझ में आएगा। मैच्योर है, यानी कि इनकी काफी लाइफ हो चुकी है। फ्लेमबॉयंट टेस्ट इन क्लोथ्स, जिसे हम कहते हैं ना कि बहुत रंग बिरंगे कलर पहनने का इन्हें, अ, मतलब इन्हें वो पसंद आते हैं। अच्छी ड्रेस्ड है, है ना, अच्छी तरीके से कपड़े पहने। तो क्या क्या चीजें दिमाग में तस्वीर बनाओ। एक कान से बहरी है, अ, जो दांत है उसमें आप कह लो कि गैप है या टूटा हुआ है, और रंग बिरंगे कपड़े पहनना इन्हें पसंद है। और वाइफ ओवर फाइव टाइम्स, यानी कि ये पांच बारी वाइफ बन चुकी है, पांच बार इसकी शादी हो चुकी है, पांच इसकी शादी हो चुकी है। ये लिखती हैं, अ, प्रोलोग में ही अपने बारे में जब बातें बता रहे हैं तो ये कहती है women were treated according to their husband's occupation. वो कह रहे हैं कि उस टाइम पे पता क्या, ये कह रहे हैं कि जो रियलिटी में ना ये जो कैरेक्टर है ये फेमिनिज्म से आप कह लो जुड़ा हुआ है। वीमेन एम्पावरमेंट की बात करता है, ये कह रहा है कि वीमेन को राइट होने चाहिए, फ्रीडम होनी चाहिए, वो अपनी मर्जी से जहां शा-, अ, मैरिज करना चाहते कर सके, जितनी बार करना चाहते कर सके। ये वर्जिनिटी के क्वेश्चन के ऊपर भी आप कह लो कि उसे भी एड्रेस करती है। उस टाइम पे माना जाता था, रिलीजन भी ये मानता था, सोसाइटी भी ये मानती थी कि जो विमेन है उन्हें अपनी वर्जिनिटी को प्रोटेक्ट करना है, ये इस तरीके की चीजें, इन सारे स्टीरियोटाइप्स को ये रिजेक्ट करती है। ठीक है, ये कह रहे हैं कि वर्जिनिटी को संभालने वाली चीज नहीं है, मतलब इस तरीके की ये बातें करती है कि जो वुमेन है उसे हस्बैंड के ऑक्यूपेशन से ही, अ, सिर्फ, अ, आप कह लो ट्रीट नहीं करना चाहिए, उसकी अपनी पर्सनैलिटी होनी चाहिए। वो कह रहे हैं कि वुमेन के ना, वुमेन के ना सिर्फ तीन टाइटल होते हैं, ये तीन कैरेक्टर है। पहला तो मेडन, जिसे हम कह देते हैं कि अभी उनकी शादी नहीं हुई, फिर स्पाउस एक वाइफ, और फिर विडो। वो कह रहे हैं कि आज की सोसाइटी में ना वुमन को सिर्फ तीन रूप में देखा जाता है। कहा जाता है कि अच्छा ये एक ये गर्ल है, अच्छा ये क्या है, मेडन है, या तो उसे मेडन कहा जाता है, या स्पाउस कहा जाता है, या विडो कहा जाता है। उसका कोई अपना पर्सनल टाइटल नहीं है।
कि वो डॉक्टर है, इंजीनियर है, पेंटर है, इस तरीके से कुछ भी नहीं। बस ये कहा जाता है कि अच्छा ये मेडन है, स्पाउस है, विडो है, सिर्फ उसे ये तीन टाइटल दिए जाते हैं और वो इन सारी चीजों को रिजेक्ट करती है। आप समझ रहे हो ना, एक लेडी की आपके, आप इमेजिन करो जिस जो एक एक कान से अंधी है, गैप है, कलरफुल कपड़े पहनती है, पांच बार शादी हो चुकी है और बात करती है कि विमेन के एम्पावरमेंट के बारे में कि उनका अपनी लाइफ में फ्रीडम होनी चाहिए, ये सारी चीजें। And she comes from the town called Bath, तो बाथ नाम से जगह है जहां से ये आती है। She has most experienced and she portrayed herself as expert of marriage and husband wife relations. वो अपने आप को पोर्ट्रे करती है, अपने बारे में बताती है। प्रोलोग में क्या है, हर एक इंसान पहले अपने बारे में बताता है, ठीक है। तो वो अपने बारे में बताती हूँ, कहती है कि देखो मैं मोस्ट एक्सपीरियंस्ड हूँ, मुझे मैरिज के बारे में तुम सब में से सबसे ज्यादा एक्सपीरियंस है, हस्बैंड वाइफ के रिलेशंस के बारे में मैं एक्सपर्ट हूँ। क्यों? क्योंकि मैंने पांच बार शादी कर रखी है, तो मुझे रिलेशंस के बारे में, मैरिज के बारे में सबसे ज्यादा चीजें अच्छे से समझ आती हैं। She never hesitates to express the experience, और वो कभी भी हेजिटेट नहीं करती अपनी बात कहने से। मैं आपको फिर बताता हूँ, वो लिखती हैं कि जो वर्जिनिटी है, मतलब हेजिटेट नहीं करती, वो लिखते हैं कि virginity which the church glorifies is most required of the wife Bath. वो कह रही हैं कि जो वर्जिनिटी जिसे चर्च रिलीजन कहता है कि बहुत जरूरी चीज है, अच्छी चीज है, प्रोटेक्ट करनी चाहिए, वो कह रहे हैं कि बिल्कुल गलत है। वो कहते हैं it is gift, we should use our body. वो कह रहे हैं कि हमें ये जो सेक्सुअल ऑर्गन दिए गए हैं, है ना, ये प्रोटेक्ट करने के लिए नहीं, हमें इन्हें यूज करने के लिए दिए गए हैं। हम इसे यूज करके आप कह लो ज्यादा से ज्यादा प्लेजर, प्लेजर, प्लेजर को आप कह लो, प्लेजर को अटेन कर सके, ठीक है, ज्यादा से ज्यादा इसे खुशी हम प्राप्त कर सके। ये सिर्फ प्रोटेक्ट करने के लिए नहीं है। देखो जब वो रिलीजन के बारे में बात करती है कि रिलीजन में लिखा हुआ है, क्रिश्चियनिटी में लिखा हुआ है कि एक ही बार मैरिज करनी चाहिए, मल्टीपल मैरिजेस नहीं होनी चाहिए, तो इन सारी चीज़ों को वो रिजेक्ट करते हुए कहती है कि बाइबल में लिखा है जैकब, अब्राहम, सोलोमन किंग था जो, इन सभी ने बार बार कई बार मैरिजेस की थी। तो ये कहती है कि बाइबल में अगर कुछ चीजें लिखी, आप कह रहे हो कि बाइबल में लिखा है, ये क्रिश्चियनिटी में लिखा है कि एक ही बार मैरिज करनी चाहिए, तो कह रहे हैं कि ये सारी चीजें गलत है क्योंकि जेकब, अब्राहम इन सभी ने भी मल्टीपल मैरिजेस की थी, तो मैं भी मल्टीपल मैरिजेस कर सकती हूँ। ये भी कहा जाता है कि ये सारी चीजें बाइबल में लिखी हैं कि नहीं लिखी हैं। geoffrey chaucer ने इस करेक्टर के थ्रू अपने आप से अपने अकॉर्डिंग इंटरप्रेट किया बाइबल को, ठीक है, बाइबल को अपने तरीके से इंटरप्रेट करके कहा कि ये भी वहां पे एग्जाम्पल्स हैं, बाइबल सिर्फ एक मैरिज की बात नहीं करता। तो इस चीज के बारे में काफी आप कह लो कंफ्यूजन भी है, काफी कंट्रोवर्सी भी है।
ओके, तो ये हेजिटेशन वाली बात आप समझ गए होंगे। She never hesitates to express her feelings experience. She interprets religious scriptures in her own way. Religious scripture आपको पता है ना, धार्मिक ग्रंथ, जैसे मैंने आपको बताया बाइबल के बारे में, उन्होंने कहा कि आप तो कहते हो कि बाइबल में ये है कि एक बार शादी करनी है, वो कह रहे हैं कि नहीं, जितनी बार शादी करना चाहते हो कर सको, बाइबल में ये भी कहीं ना कहीं एग्जाम्पल है। वो अपने आप से एग्जाम्पल ढूंढ लेती है। वो कहते हैं कि King Solomon, a character of Bible, has many wives, so it is good to marry more than once. वो कह रही है कि उनके पास भी कई शादियां की थी, तो मैं भी बार बार शादी कर सकती हूँ। सो so, बीच बीच में देखो अलग अलग कैरेक्टर आते हैं जो उससे फिर बात, जब वो प्रोलोग अपना बता रही है ना अपनी लाइफ के बारे में, तो दूसरे कैरेक्टर उससे सवाल भी करते हैं कि तुम ये गलत कह रही हो, सही कह रही हो। तो फिर वो उन कैरेक्टर से पूछती है पूछती है she asked other people if anyone can prove, कि कोई भी अगर प्रूव कर सकता है that God wants one to secure her virginity. वो कह रहे कि ये कोई भी इंसान ये प्रूव कर सकता है कि गॉड ने कभी ना कभी या कहीं ना कहीं ये कहा था कि वर्जिनिटी को प्रोटेक्ट करना चाहिए। ओके, वो कहती है she says sexual organs are made by God to have pleasure not to protect itself. ठीक है जी, वो कह रहे हैं कि ये प्लेजर के लिए है, प्रोटेक्ट करने के लिए नहीं है। बल्कि वो तो ये कहती है कि I am not jealous of maiden, कि जो अभी कुंवारी है, जिनकी शादी नहीं हुई है, वर्जिन है, वो कह रहे हैं कि मैं उनसे कोई जेलस नहीं करती कि इसीलिए मैं कह रही हूँ कि वर्जिनिटी को लूज करो। वो कह रही है मैं जेलस नहीं हूँ, बल्कि वो कहती है I use my sexual organs और powers to control my husbands. बल्कि वो तो कहते हैं कि मैं अपनी सेक्सुअल पावर को, ऑर्गन्स को यूज करती हूँ अपने जो हस्बैंड्स हैं उन्हें कंट्रोल करने के लिए। सो नेक्स्ट करते हैं, अभी उनकी लाइफ के ऊपर आते हैं, पांच हस्बैंड्स के ऊपर आते हैं। She says, पांच हस्बैंड थे ना उनके, she says first three husbands were good. वो कह रहे हैं कि पहले तीन हस्बैंड अच्छे थे, बाकी के दो हस्बैंड अच्छे नहीं थे। तो पहले तीन हस्बैंड अच्छे थे, बाकी के दो अच्छे नहीं थे। वो लिखते हैं कि first three were rich and old. वो कह रहे हैं कि अच्छे क्यों थे जी? अच्छे इसलिए थे क्योंकि वो अमीर थे और बूढ़े हो चुके थे, उनकी काफी एज हो चुकी थी, तो इसीलिए दे यूज्ड टू ओबे, इसीलिए वो इसकी हर एक बात माना करते थे, उसे अबाइड करते थे, उसे ओबे करते थे। जो भी ये कहती थी इसकी बात वो मान लिया करते थे। वो अमीर थे, ओल्ड थे, इसलिए इसे वो अच्छे लगते हैं। She used to control all three, और वो सभी को कंट्रोल किया करती थी क्योंकि उनकी एज ज्यादा हो चुकी थी। She control them by accusing them, और कंट्रोल करने का तरीका क्या था? वो कह रहे हैं कि मेरा कंट्रोल करने का तरीका ये था, मैं उन्हें अक्यूज करती थी, उनके ऊपर आप कह लो कि ये इल्जाम लगाती थी that they are cheating her, कि वो ना मुझे चीट कर रहे हैं। उन्हें वो कहती थी कि तुम मुझे चीट कर रहे हो, तो वो कहते थे यार मैं तो मैं तुम्हें चीट नहीं कर रहा।
तो ये वो इसकी बात सुनते थे क्योंकि ये उन्हें बार बार कहते थे कि तुम चीट कर रहे हो, चीट कर रहे हो, तो वो ये चीज को साबित करने के लिए, प्रूव करने के लिए इसकी हर एक बात माना करते थे। She says that husbands are fond of cheating. वो कहती हैं कि हस्बैंड्स हमेशा चीटिंग करते हैं, उन्हें चीटिंग करना बहुत अच्छा लगता है। So wives should cheat them more. वो कह रहे हैं कि हस्बैंड्स का नेचर ये है कि वो वाइफ्स को हमेशा चीट करते रहेंगे, ये उनका नेचर है। इसीलिए वाइफ्स को ये नहीं करना है कि उस चीज से रोना रोने के लिए बैठ जाए या कुछ करे, बल्कि उन्हें ज्यादा चीट करना चाहिए, उनसे भी ज्यादा। लास्ट में वो कहते हैं कि husband should trust wives. Husband को क्या करना चाहिए, वाइफ को हमेशा ट्रस्ट करना चाहिए। And let them do whatever they wanted to do और go wherever they wanted to go. वो कह रहे हैं कि वाइफ को हमेशा ट्रस्ट करना चाहिए, वाइफ जहां भी जाना चाहती है उसे जाने देना चाहिए। ठीक है। Fourth husband was not good, he died later. जो चौथा हस्बैंड था वो कह रहे हैं कि उसके साथ कोई अच्छा रिलेशन था नहीं था और वो बाद में मर जाता है। फिफ्थ हस्बैंड का नाम था जेनकिन, ठीक है, जेनकिन, जेनकिन फिफ्थ हस्बैंड का नाम था। वो कह रहे हैं कि ये जो फिफ्थ हस्बैंड था ना, इसके लिए मैंने इस, इसके साथ मैंने पैसे के लिए प्यार नहीं किया था, नॉट मैरिड फॉर मनी, पैसे के लिए प्यार नहीं किया था, बट फॉर his charm, क्योंकि उसकी पर्सनैलिटी में चार्म था, ठीक है, वो खुश रहता था, इसे भी खुश रखता था। He used to read a lot of books, वो बहुत सारी बुक्स पढ़ा करता था। वो कह रहे हैं कि मेरे ऊपर ध्यान कम देता था, किताबें ज्यादा पढ़ता था, इसीलिए she fought with him and punched him on face. हमारी वो कह रहे हैं कि अक्सर लड़ाई हुआ करती थी क्योंकि वो बुक्स पढ़ता रहता था। तो एक दिन इसने क्या किया, उसे पंच कर दिया मुंह के ऊपर, और बदले में उसने इसके सिर के ऊपर कुछ मारा या मुंह के ऊपर मारा, इसीलिए शी लॉस्ट वन ईयर, और इसी लड़ाई में उसका एक कान खराब हो गया, एक कान से वो बहरी हो गई। तो ये प्रोलोग है, ये क्या है, प्रोलोग है। मेरे ख्याल से आपको प्रोलोग अच्छे समझ आया होगा। अभी हम स्टोरी पे आएंगे। और फिर से आप लोगों को याद करवा दूं कि आपको लाइक जरूर करना है, अपने कमेंट्स जरूर मुझे लिख के बताने आपको कैसा लग रहा है सेशन, और नेक्स्ट यूनिट नंबर फोर में से हम कौन सा टॉपिक करें ये भी आप लोग मुझे बताना। तो स्टोरी पे आएंगे, पहले बैकग्राउंड समझते हैं, बैकड्रॉप समझते हैं कि ये स्टोरी किस चीज के बारे में, किस टाइम पीरियड के बारे में है। तो ब्रिटेन के बारे में है, ठीक है, यानी कि इंग्लैंड, यूके जिसे हम लोग कहते हैं, और वहां पे एक राजा है किंग आर्थर, ठीक है, किंग आर्थर राजा है, ब्रिटेन की बात है। दिमाग में लेके आओ कि एक पुराने टाइम की बात है, ब्रिटेन की बात है, और वहां पे एक राजा है जिसका नाम है आर्थर। वो लिखते हैं कि उस टाइम पे क्या होता था, जो फ्रायर्स थे use to rape women but not pregnant them. वो कह रहे हैं कि वहां पे फ्रायर्स होते थे, एक कह लो एक खास कास्ट, रिलीजन, कास्ट के लोग कह लो, एक ग्रुप के लोग कह लो, वो विमेन को रेप करते थे लेकिन प्रेग्नेंट नहीं होने देते थे।
उसने ना स्टार्टिंग में ही ये चीज कही, she mentioned it because he interrupted her in prologue. जब वो अपना प्रोलोग बता रही थी ना, तो आ, कितने लोग जा रहे हैं मुझे लिख के बताना कि कितने लोग जा रहे हैं इस यात्रा के ऊपर, उनमें से ही एक यात्री था ये फ्रायर। और फ्रायर ने उठ के ये कहा था कि यार तुम्हारा प्रोलोग बहुत लंबा हो रहा है, अभी स्टोरी भी सुनाओ। तो इसीलिए फ्रायर से ये चिढ़ गई थी, फ्रायर ने इसे इंटरप्ट किया था प्रोलोग के टाइम के ऊपर, इसीलिए ये फ्रायर को जवाब देने के लिए जानबूझ के उसका नाम यहाँ पे जोड़ देती है। आगे कहीं पे इसका मेंशन नहीं आएगा, बस स्टार्टिंग में उसने ये चीज कह दी। तो पहला कैरेक्टर होगा किंग आर्थर, दूसरा है यंग नाइट, ठीक है, यंग नाइट। ये आप कह लो कि किंग आर्थर का जो कोर्ट है उसमें एक इंसान है, उसका कह लो एक मंत्री है, ऐसे मान के चलो। ये इंसान लस्टी है, ठीक है, लस्ट है इसमें, यानी कि आप कह लो कि कामुक, बहुत ज्यादा कामुक है। A man in the court of King Arthur, King Arthur के कोर्ट में एक मेंबर है ये, ठीक है, एक मंत्री आप मान के चलो। He was going through a jungle, और एक दिन ना ये जो यंग नाइट है एक जंगल से जा रहा था, जंगल से जा रहा था। He met a beautiful girl, क्योंकि ये लस्टी है, बहुत कामुक है, वहां पे इसे रास्ते में ना एक ब्यूटीफुल गर्ल मिलती है। ही गेट इमोशनल अट्रैक्टेड, वो इमोशनल हो जाता है, अट्रैक्ट हो जाता है और अपने इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर पाता है। He was unable to control his emotions and he raped the girl, ठीक है, और उस लड़की को उसने रेप कर दिया। जंगल से जा रहा था, लस्टी है, कामुक है, अच्छी लड़की देखी तो उसे इसने रेप कर दिया। अकॉर्डिंग टू ही, अकॉर्डिंग टू मतलब King Arthur, he should be executed. वहां पे सारे लोग भी कह रहे थे, किंग आर्थर भी कह रहा था कि यार इस इंसान ने बहुत गलत किया है, इसे एग्जीक्यूट करना चाहिए। एग्जीक्यूट का मतलब है कि इसे सजा देनी चाहिए, फांसी देनी चाहिए, इसे मार देना चाहिए, इसने गलत किया है। लेकिन क्या होता है, बट क्वीन, जो किंग आर्थर की क्वीन थी, and his ladies advise him to show mercy. Mercy का मतलब होता है कि दया दिखाओ। तो क्वीन ने और उसके साथ की लेडीज ने कहा राजा को कि यार चलो ठीक है, इसने गलती की है, लेकिन आप इसे प्लीज माफ कर दो। तो किंग आर्थर ने कहा कि ठीक है, मेरी क्वीन कह रही है, बाकी सारी लेडीज भी कह रही हैं, तो मैं मान ही लेता हूं। तो King Arthur let him go. King Arthur उसे जाने देता है कि कोई दिक्कत नहीं, तुमने गलती की तो तुम जाओ, लेकिन एक कंडीशन है। कंडीशन क्या है मैं आपको बताता हूं। आप लोग सारे नोट्स अच्छे से लिख रहे हो ना, इन सारी चीजों को अच्छे से लिखते रहना। किंग उसे कहता है, कंडीशन क्या है, King tells him that he is free to go if he gives answer to a simple question. राजा उसे कहता है, नाइट को कहता है कि तुम्हें जाना है, चले जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, मैं तुम्हें फ्री कर रहा हूं, कोई बात नहीं, तुमने गलती की है तो चले जाओ, लेकिन लेकिन तुम्हें क्वेश्चन का आंसर करना होगा। वो कह रहा है कि क्वेश्चन क्या है, राजा कहता है कि क्वेश्चन ऐसा है, तुम्हें एक साल मिलेगा, एक साल में इसका आंसर ढूंढ के लाना है।
अगर तुम सही सही आंसर ढूंढ के ले आते हो तो फिर तुम्हें मैं जाने दूंगा। तो he gives him time of one year to find the answer. एक साल देता आंसर फाइंड करने के लिए। क्वेश्चन क्या था? What a woman needs in her life. एक वुमेन अपनी लाइफ में सबसे ज्यादा क्या चाहती है? एक वुमेन को अपने जीवन में सबसे ज्यादा क्या चाहिए? ठीक। He goes to every part of the country and ask same question to every lady. तो वो पूरे देश में अभी फैल जाता है, घूमना शुरू कर देता है, छोटे बड़े इलाके, सारे अर्बन एरिया, रूरल एरिया, सारी जगह जाता है और सारी जगह की लेडीज को पूछता है, एक एक को पूछता है कि तुम्हें क्या चाहिए, तुम्हें क्या चाहिए, तुम्हें लाइफ में क्या चाहिए, किस चीज की तुम्हें सबसे ज्यादा नीड है। Every lady gives a different answer. हर एक लेडी अलग आंसर देती है। कुछ कहती है कि मनी यानी कि पैसे की जरूरत है, कुछ कहती है कि लस्ट यानी कि उसकी अगर सेक्सुअल डिजायर्स पूरी हो जाए यही उसकी नीड है, कुछ कहती है डिग्निटी यानी कि डिग्निटी प्रेस्टीज का मतलब है कि सम्मान से रहना, कुछ कहते हैं कि हैप्पीनेस खुशी, कुछ कहती है क्लोथ्स कि मुझे अच्छे कपड़े चाहिए, कुछ कहती है फ्रीडम कि मुझे आजादी चाहिए। हर एक लेडी अलग नीड बताती है कि मेरी नीड क्या है। तो ये कंफ्यूज हो जाता है, ये कह रहा है कि एक आंसर तो मुझे बताना था, ये सारे थोड़ी बता सकता हूं कि एक आंसर क्या है। He was going back back to meet king, और वो अभी सोच रहा है कि यार मुझे नहीं आंसर मिला, मैं राजा को जाके बता देता हूँ। Then in the way he met some girls dancing in the jungle. वो रास्ते में फिर से जंगल से जा रहा था तो उस, उसने देखा कुछ लड़कियां डांस कर रही हैं, बहुत ब्यूटीफुल गर्ल्स डांस कर रही हैं। तो कहता है कि इनसे पूछता हूँ। He goes to girls and ask but they disappears. वो जब भी लड़कियों के पास जाता है पूछने तो लड़कियां एकदम जादू से गायब हो जाती हैं, सारी लड़कियां गायब हो गई। There was only an old woman. बस वहां पे ना सारी लड़कियां गायब हो गई, सारी देखो जवान लड़कियां थी लेकिन गायब हो गई, वहां पे एक सिर्फ ओल्ड वुमेन बचती है, बाकी सारी गायब हो गई। तो ये कहता है कि चलो इसी से पूछ लेता हूँ। She says that I will give you answer, I will give you answer. वो कहते हैं कि देखो मैं तुम्हें आंसर दे दूंगी, कोई दिक्कत नहीं, but you have to promise that you will give me whatever I ask back. वो कहती है कि तुम मुझसे क्वेश्चन पूछ रहे हो, ठीक है मैं तुम्हें तुम्हें उसका आंसर दे दूंगी, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बदले में तुम्हें मुझे एक प्रॉमिस करना होगा कि जो मैं मांगूंगी वो तुम्हें मुझे देना पड़ेगा। ये कहते हैं कोई दिक्कत नहीं, मांगो। तो वो कहते हैं कि you have to marry me. ये ओल्ड वुमेन कहती है कि तुम्हें मुझे फिर शादी करनी होगी, मैं तुम्हें आंसर दे देती हूँ, ठीक है। तो old old lady tells him in the ear, है ना, कि तुम मुझे शादी करोगे कि नहीं। तो ये कहता है कि ठीक है शादी कर लूंगा, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन मुझे आंसर दे दो।
वो उसके कान में आंसर बता देती है और दोनों फिर से पैलेस में वापस जाते हैं। यहाँ पे प्लेस लिखा है, यहाँ पे पैलेस है, ठीक है, P A L A C E, palace यानी कि महल में वापस जाते हैं। Everybody was there to hear answer. सभी वहां पे राजा, प्रजा, मंत्री, राजा, रानी, किंग आर्थर, क्वीन, लेडी सारे वहां पे थे कि आज आंसर पता चलेगा। नाइट आंसर्स that, night अभी आंसर देता है, a lady only wants full authority on her husband solely. वो कहता है कि एक लेडी को क्या चाहिए, अपने हस्बैंड के ऊपर अथॉरिटी चाहिए कि उसका हस्बैंड सिर्फ उसी की बात सुने, उसी के अकॉर्डिंग चले, ठीक है, और वो किसी दूसरी लेडी की तरफ ना देखे, दूसरे के अकॉर्डिंग ना चले, यही उसे चाहिए। एक लेडी को क्या चाहिए, फुल अथॉरिटी अपने हस्बैंड के ऊपर, उसका हस्बैंड बस उसी की बात सुने, उसे बस ये चाहिए। वहां पे सारी वीमेन से पूछा गया, ऑल वीमेन एग्रीड, सारी वीमेन कहते हैं कि हाँ जी ये हम सभी चाहती हैं, ठीक है, तो यानी कि आंसर सही था। एंड नाइट वाज फ्री, और नाइट को कह दिया जाता है कि ठीक है तुम आंसर ढूंढ लाए तो तुम अभी फ्री हो, जा सकते हो। लेकिन अभी वो ओल्ड लेडी कहते हैं कि देखो तुम बच गए, आंसर मैंने बता दिया, अभी मुझसे शादी करो। लेकिन नाइट रिफ्यूज कर देता है। नाइट कहता है कि मैं तुमसे शादी नहीं करूंगा, and tells her to take whatever he है। वो कहता है कि देखो शादी तो मैं तुमसे नहीं कर सकता, तुम ओल्ड भी हो, ये सारी चीजें, बदले में तुम जो भी मुझसे चाहती हो वो मैं तुम्हें दे देता हूँ, पैसे दे देता हूँ, बाकी सारी जो चीजें वो तुम ले जाओ। लेकिन वो कहता है कि नहीं, तुमने शादी के लिए प्रॉमिस किया था। Old woman doesn't agree, agree नहीं करती है। दे वर, लेकिन वो बाद में आप कह लो नाइट को मानना पड़ता है, तो दे वर स्लीपिंग, ठीक है, वो नाइट मान जाता, जाता है कि ठीक है शादी कर लेंगे। वो सो रहे थे उसी रात या अगली रात। तो ओल्ड वुमेन उससे पूछती है, ask him why he is sad now. Old woman उससे पूछती है कि यार तुम अभी दुखी क्यों हो, देखो तुम्हारे पास मैं हूँ, ठीक है। ओल्ड वुमेन कहते हैं कि मैं तुम्हारे पास हूँ, तुम्हें राजा ने अभी फ्री कर दिया है, तुम्हें कोई सजा भी नहीं मिल रही, तुमने आंसर भी ढूंढ लिया, अभी तुम सैड क्यों हो? वो कहते हैं, वो कहता है he says he is angry of her appearance. वो कह रहा है कि मैं सैड हूँ, दुखी हूँ तुम्हारी अपीयरेंस से, क्योंकि तुम देखो एक तो ओल्ड हो, अच्छी नहीं दिखती हो, ये सारी चीजें हैं, तो मैं दुखी हूँ। She says greatness is inner not in appearance. वो कह रही है कि यार तुम ऐसे ना देखो ना कि मैं ऊपर से अच्छी नहीं दिखती, मेरे अंदर प्यार है, सारी चीजें हैं, तुम वो देखो ना अंदर, इनर, असली ब्यूटी अंदर होती है, बाहर नहीं होती है। वो कहते हैं कि अच्छा चलो छोड़ो, मैं तुम्हें दो चॉइसेस देती हूँ चीजें सही करने की। और लेडी उसे कहती है कि तुम्हें खुश करने के लिए मैं दो चॉइसेस देती हूँ, दोनों में से एक बताओ जिससे तुम खुश हो सको। पहली थी I will be beautiful बट not trustworthy, ठीक है, बट है यहाँ पे। वो कह रहे हैं कि ठीक है मैं ब्यूटीफुल हो जाती हूँ क्योंकि मुझे जादू आता है, लेकिन मैं ट्रस्टवर्दी नहीं रहूँगी, मतलब कि मैं लॉयल नहीं रहूँगी, हो सकता है कि कल को किसी दूसरे के साथ भाग जाऊँ, मैं ब्यूटीफुल अभी हो जाऊँगी चुटकी बजा करके, मुझे जादू आता है, लेकिन फिर मैं ट्रस्टवर्दी नहीं रहूँगी, लॉयल नहीं रहूँगी, पता नहीं मैं कल किसके साथ चली जाऊँ। और दूसरा ऑप्शन तुम्हारे पास ये है, आई विल बी ट्रस्टफुल, मैं ट्रस्टफुल रहूँगी, लॉयल रहूँगी, लेकिन फिर ब्यूटीफुल नहीं बनूँगी, जैसी है ऐसी मुझे एक्सेप्ट करो। ठीक है, पहली कंडीशन थी कि मैं लॉयल नहीं रहूँगी, कल को किसी के साथ भी जा सकती हूँ, लेकिन ब्यूटीफुल तो मैं अभी बन सकती हूँ, ठीक है, मेरे पास जादू है। दूसरा ये था कि मैं ब्यूटी एज इट इज मुझे एक्सेप्ट करो, मैं हमेशा तुम्हारे साथ लॉयल रहूँगी। तो फिर राज नाइट क्या जवाब देता है देखते हैं। नाइट कहता है her that choose yourself what you want to become. वो कहता है कि मुझे नहीं पता, तुम बताओ तुम दोनों में से क्या बनना चाहती हो। तो फिर वो कहती है she says both, कि मैं दोनों बनना चाहती हूँ। राजा कहता है कि बनो। उसके बाद शी किस नाइट, वो राजा नाइट को किस करती है and became beautiful and loyal to himself, और उसी टाइम पे ब्यूटीफुल भी बन जाती है, लॉयल भी बन जाती है नाइट के लिए। ठीक है, उसके साथ लॉयल भी बन गई, ब्यूटीफुल भी बन गई, और यहीं पे कहानी खत्म होती है। ठीक है जी, तो कहानी भी आपने सुन ली, प्रोलॉग भी आपने सुन लिया। तो अभी जो इसके बाद कुछ और चीजें अगर आप इसके साथ एक्स्ट्रा पढ़ने चाहते होंगे तो देख लो, इसी स्लाइड में है, आप बाद में पढ़ सकते हो। ये पीडीएफ मैं Telegram, व्हाट्सएप सारे ग्रुप्स में शेयर कर दूँगा, आप लोग देख लेना। ठीक है, तो ये आपको नंबर पता ही है कि ये व्हाट्सएप का नंबर है और ये आप कह लो हमारी ऐप भी है, इसे आप डाउनलोड कर सकते हो। तो ये था आज की वीडियो में। नेक्स्ट मुझे बताना फोर्थ यूनिट में आप क्या पढ़ना चाहते हो। लाइक जरूर करना, अपने फीडबैक जरूर शेयर करना, अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसे शेयर करना और बताना नेक्स्ट आप क्या पढ़ना पढ़ना चाहते हो। Thank you for watching, bye bye.